आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
ताजनगरी के एसएन मेडिकल कॉलेज में स्वास्थ्य विभाग के मुख्य चिकित्सा अधिकारी कार्यालय की ओर से 1000 रैपिड एंटीजन किट उपलब्ध कराई गई है, जो एक बहुत बड़ी राहत की खबर है।
आगरा जिले में गुरुवार से रैपिड एंटीजन टेस्ट की शुरुआत हो गई। एसएन मेडिकल कॉलेज और कंटेनमेंट जोन में रैपिड एंटीजन टेस्ट किए गए। रैपिड एंटीजन किट के माध्यम से ही सदी के महानायक अमिताभ बच्चन का टेस्ट हुआ था। फिलहाल आगरा में 1000 रैपिड एंटीजन किट उपलब्ध हैं। जिलाधिकारी ने शासन से 10,000 किट और उपलब्ध कराने की मांग की थी, जिसे शासन ने मान लिया है। 10,000 किट लेने के लिए आगरा से स्वास्थ्य विभाग की गाड़ी लखनऊ रवाना की गई है। संभवतः शुक्रवार तक ये किट आगरा को उपलब्ध हो जाएंगी। इतनी मात्रा में ये किट उन 11 जिलों को उपलब्ध कराई जा रही थी जहां जुलाई के महीने में कोविड की रफ्तार बढ़ी है। जिलाधिकारी ने शासन से विशेष अनुरोध कर रैपिड एंटीजन किट की उपलब्धता की मांग की थी। आपको बता दें कि आगरा के एसएन मेडिकल कॉलेज में आरटीपीसीआर मशीन से हर दिन 800 से अधिक सैंपल्स की जांच होती है। वहीं ट्रूनेट किट से जिला अस्पताल में कोविड नेगेटिविटी की जांच होती है। जालमा संस्थान में सीबीनेट मशीन से कोविड की जांच की जाती है। अब रैपिड एंटीजन किट के माध्यम से रैंडम आगरा में लोगों की कोविड जांच की जाएगी। Vijay Baghel, Sea News Agra.